है गाइज कैसे आप लोग आए हूप कि आप लोग मज़े करें होंगे यह जिन्दा है इशिका देखू यह जिन्दा है हाँ मैं जिन्दा हूँ और ठैंक्यू बोलने कि कोई जरूत नहीं इतनी जल्दी वीडियो अपलोड कर रहा हूँ इसलिए है छोड़ो भाई लोग यह सब बाते आभी बाद में करते और आते अपने में टॉपिक पे यानि कि हमारी चिटर नंबर वन टीम ऑस्ट्रेलिया पे जिसको हम ऐसे मस्त मसाला बिसाला लगा के रोश्ट करने वाले तो आज का वीडियो एंड शजब देखना क्योंकि आज के वीडियो में आपको मिलने वाला है एंड एंड तो दोस्तो ऑस्ट्रेली एक ऐसी टीम है जो भाय सब क्रिकेट में काफी तगडी टीम है लेकिन साती में Australian cricket team गली का वो बच्चा है जो पेहली बॉल पे आउट होने के बाद बोलता है कि नहीं यह तो ट्रायल बॉल था उस्ट्रेलियन टीम गली का वो मादर चोद बच्चा है जो आउट होने के बाद मैं नहीं खेल रहा मेरा बैट है मैं जा रहा हूँ घर ये बोलके भाग जाता है नई यार मतलब हारने पर आ गई तो ये टीम पुरी रोतडू बन जाती है अभी इंडिया और आस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज हुई जहाँ पर इन लोगों को लगा कि ये इंडियन टीम नहीं पाकिस्तानी टीम है जिनको हम डरा के स्लेजिंग करके चिटिंग करके हरा देंग यार यह उस्ट्रेलिया वाले नहीं जानते ये नया इंडिया है घर में घुसेगा भी मारेगा भी और ट्रोफी और लड़की ले जाएगा वो अलग इसलिए भाई सब इंडिया को चैलेंज करने की कोशिश मत करना मुझे अभी भी याद है कि पाच्छी दिन पहले उस्ट वेसे इसका जवाब तो अश्विन ने वही पर दे दिया था लेकिन हमारे स्पाइडर मैन और सिराज भाई ने इसके जवाब के बदले में इनकी गाबा में जो डंडा दिया था ना बोले तो बिलकुल मज़ा आ गया और दोस्तों इस सीरीज में हमने सिर्फ इनके गाबा में डंडा ने दिया बलकि हर बात का सूत समेत बदला भी लिया है मुच पी आती तुमे चोर्टे ताँ मेरे भाई पी आती तुमे पोर्टे ताँ अब दोस्तों में आपको इंडियन क्रिकेटर्स और ऑस्ट्रेलिन क्रिकेटर्स में डिफरेंस बताता हूँ हमारे इंडियन प्लेयर्स क्रिकेट ग्राउंड पर नैशनल एंथम को सुनते टाइम इमोशनल हो जाते खुद को proud feel करते कि उनको इंडिया की तरब से खेलने का मुखा मिला लेकिन उस्ट्रेलिया के player उनके national anthem के time पे क्या करते वो दिखा देता हूँ नहीं मतलब यार national anthem की respect तो छोड़ो ये लोग literally एक दूसरे की गान में उंगली कर रहे और उंगली करने वाली जनाब है उस्मान खौजा और जिनके अंदर उंगली हो रही है वो है एडम जंपा और भाई साब खबर ऐसी भी आई है कि इस incident के बाद मारकस टोईन इसने उस्मान खौजा की जंप कर पिटाई की थी नहीं मतलब भाई लोग Australian cricket खिलाडियों के दूसरे टीम के खिलाडियों से संबन भली कितने भी खराब क्यों ना हो लेकिन इनके टीम के प्लियरों के आपस के संबन काफी गहरे है और मीठे मीठे है हुँ हां ए QUा दे लोग ए्टही है वाहरा अब बजया है गना ब जो हुँ है भाई वेसे दोस्तों ये जो हर्कत हुए ना उससे मुझे ये नहीं लगता कि कोई आस्ट्रिलिया का बंदा ऐसी हर्कत कर सकता है भले ही उनके प्लेयर कितने भी गीरे हुए चीटर घबंडी और भॉकने वाले क्यों ना लेकिन गान में उंगली करना ऐसे हर्कते वो नहीं कर सकते ह असी हर्कते तो भाई साब सिर्फ पाकिस्तान में होती है रुको लेट मी चेक कि ये उस्मान ख्वाजा है कहा से बाई साब तभी मैं सोचू कि उस्मान ख्वाजा जी को ये सब करने की इंस्पिरेशन कहा से मिल रही है अब दोस्तों आते Australian crowd पे जो ground में बाई सब हमारे players को racist comment कर रहेते उनको गालिया दे रहेते ने यार इनको कोई बताओ यार गाली देने के मामले में ये अभी बच्चे वो तो खेरमनाओ के ground पे मुहमत सीराथ ते जो दिल के अच्छे और पलट की जवाब नहीं दिया वरना हमारी या बच्पन में ही गालियों की पीएचडी कर डालते है सीराज की जगह को यह हमारी गली का बच्चा होता न तो स्लेजिंग करने वाले उन ओडियंस को ऐसी ऐसी इनोवेटिव और क्रियेटिव गालिया फेक के मारता न वो उनके शरीर के आर पर चली जाती वैसे ऑस्ट्रेलिया की ओडियंस का भाइसा उनका कुछ अलगी चूतिया पर चलता रहता है वो लोग चुप चप मैच देखने के बज़ाए बाकि सब करेंगे अब इन मोहतरमा को ही देख लो मैच देखना छोड़ के ये कौन सा ग्यान बाट रही है नहीं या छोड़ो इनका चूतिया पा बात करते हैं हमारे प्लेयरों की बंदों ने क्या गेम खेला है भाई सब क्या जज़बा दिखा है नहीं मतलब आदे से ज़्यादा प्लेयर इंजर्ड, 36 बॉल पे ओल आउट, मेन खिलाडी मैच से बाय है और सामने थे बड़े नाम और एक्सपेरियंस खिलाडी उपर से स्लेजिंग और चेटिंग इन सब पे मात करते हो है हमारी यंग्स्टर ने काफी कमाल का खेल दिखा है और लोगों को नया लेशन दिया है कि सामने कोई भी क्यों ना हो, कितनी भी मुश्किल सिच्चुएशन क्यों ना हो, अगर दिल से खेले तो कंगारू को भी कुत्ता बना के पहला जा सकता है वेसे बस दोस्तो आज के लिए इतना ही, अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, जितना हो सके उतना शेर करना और कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी और चाहिए तो गालिया भी दे देना यार वीडियो लेट डालने के लिए लेकिन कमेंट जरूर करना मैं आपसे जरूर रेगुलर वीडियो जालूगा तो भाई सब चैनल पे नए हो तो फ्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देना और हाँ वो नोटिफिकेशन वाला बेल आइकोन जरूर दबाना उससे आप मेरी एक भी वीडियो मिस नहीं कर पाओगे तो भाई दूस्तों मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए एक पल का जीना फिर तो है जाना गल्फ्रेंड क्या बनेगी तेरी बस तू ही लाना खाली हात आया था तू खाली हात जाएगा बस टिंडर पे राइट स्वाइप कर जाएगा तो पार्भ की दुनिया में तेरा ठिकाना निकल चल निकल निकल चल टीजे आनिकेश ए, ए, ई, पी